हलो गाईस कैसे हैं आप सभी दोस्तों अगर आपके मोबाइल में प्रेपार गेम खेलते समय यार जोयस्टिक से रिलेटेट कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है जैसे कि नॉर्मली जोयस्टिक यहां पर हमारा काम करता है लेकिन कभी-कभी यार यह बीच में आ जाता है या फिर क रिकी को बहुत सारे जोयस्टिक से रिलेटेव प्रॉब्लम रहता है ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा हो गाईस इस वीडियो को आप लास तक देख लिजेगा और अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्फुल रहेगा दोस्तों लाइक जरूर से कर लिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन में से आल नोटिपिकेशन को ओन कर लिजेए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों फ्रीफायर में जोयस्टिक का प्रॉब्लम आने का कई कारण हो सकता है पहली बात तो मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप डिस्प्ले को चेंज कराया होगे जैसे आपका नया मोबाइल नहीं होगा एक आग बार आप रिपेर कराया होगे डिस्प्ले को तो उस कंडिशन में एक बार आपने डिस्प्ले का टेच को आपको चेक करना पड़ेगा चेक कैसे करना है उसको मैं सबसे पहले आपको पतते हैं उसके है यहाँ पर multi touch का option मिलेगा उसको आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अपना finger एक से दो, दो से तीन लगा करके आपको देखना है तीन चार finger आपकी में काम कर रहे की नहीं अगर यह सब काम कर रहे है मतलब आपकी में जो touch screen लगा है वो multi touch को support कर रहा है ठीक है और दूसरा test आपको करना है single touch वाले जो option है उसको आपको क्लिक करना रहेगा और यहाँ पर आपको जितना भी box आपको मिलेगा सभी की सभी को आपको फिल करना है टच अच्छा रहेगा तभी सब box फिल होगा अगर touch में कोई भी problem है तो यह box खाली छुट जाता है तो देखो मेरे mobile में सभी box भर चुका है यह last वाला भरूंगा उसके बाद यह बेक हो जाएगा test complete हो चुका है इसका मतलब मेरे mobile का touch पूरा सही है बागी जो problem आ रहा है वो prepare के वजह से आ रहा होगा तो अब उसका setting में आपको बता देता हूँ अगर आपको touch में कोई भी problem मिल जाता ही इन सभी test को करते समय तो आपको touch का repair करा नहीं पड़ेगा यह hardware problem रहेगा आपके mobile में इसको हम लोग software में कुछ भी करके change नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर आपका touch पूरा सही है तभी जाकर के आगे जो setting बता रहा हूँ नहीं आपके लिए work करेगा तो अगर आपके joystick का problem आ रहा है ना तो पहली बात आपको ध्यान रखना है कोई भी ऐसा चीज जिसको moment के साथ control वाला जो button है ना वो left side में रखेंगे उसमें भी problem आता है क्योंकि ग्लू वाल को select करना रहता है और ऐसे ही बहुं सारा switch है जिसको आपको drag करके select करना रहता है जैसे medikit को इस तरीके से drag करके हम select करेंगे तो left side में नहीं होना चीए उसको drag करते समय कभी कभी गलती सी यह touch हो जाता है तो यह joystick पूरा left side में रहता है यहां center से ना पूरा left side में हर जगा joystick रहता है इधर भी joystick है इधर भी है सब जगा है तो कुछ भी चीज़ को आप drag करोगे तो वहां पर joystick आ जाएगा इसी कारण से बोल रहा हूं बटन के आसपास में कहीं भी टच नहीं होना चाहिए सिर्फ बटन ही क्लिक होना चाहिए तो इतना size उसका रखना है तीसरी बात है जोएस्टिक के size को उतना ज्यादा बड़ा नहीं रखना है आपको ठीक है मैं आपको दिखा देता है क्योंकि यहाँ पर पूरा clean दिखता है मतलब साब दिखाई देता है अब यहाँ पर मैं click करूंगा joystick वैसे ही काम करेगा जैसे पहले कर रहा था लेकिन बस इसके size को आपको ध्यान रखने की ज़रुरत है और अगर आप three finger और four finger खेलते हैं और उस बीच में आपके problem आ रह करना है इसमें कोई भी problem नहीं आएगा और अगर आपका हाथ ऐसे ही बैठ चुका है तो उस condition में आपको अपने finger को perfect जगा पे touch करना पड़ेगा तो इन्हीं सब basic tips को आप ध्यान रखेंगे दोस्तों आपका problem 100% solve हो जाएगा और left side में ऐसे button को आप रख सकते हैं जिसको कम स कम टच करना पड़े जैसे setting का button left side में में रखाऊ हूं यहाँ पर emote दिखाने का button भी में left side में रखाऊ हूं क्योंकि यह gameplay का हिस्सन नहीं है gameplay के दवरान इसको click नहीं करना रहता और gameplay के समय में जल्दी जल्दी जिसको click करना रहते हो उसको right side रखेंगे तो आपके लिए ज साथ अभी के लिए सबी को bye bye